आदिन्न दाना विर्मनी सिख्खाप दिंस्माधियामी आदिन्न दाना विर्मनी सिख्खाप दिंस्माधियामी धम्मपद गाथा 137, 138, 139 and 140 137 से लेके 140 तक ये 4 गाथाएं एक साथ ही हैं नमबर इनकी चारा लगलग जरूर हैं मगर गाथा इनकी एक है, कथा भी लगबग इनकी एक ही है और बहुत इंपोर्टेंट है महत पूर्ट इसलिए है कि भगवान बुद्ध के राइट और लेफ्ट हैंड दो रहे हैं एक सारी पुद्ध रहे हैं जो राइट हैं रहे हैं और एक महा मोगल लाइन रहे हैं महा मोगल लाइन और सारी पुद्ध दोनों दोस्त रहे हैं एक साथ ही पवज्जा के लिए एक ही साथ उन्होंने भगवान बुद्ध के ग्यान के लिए क्लासें आरम की थी और एक साथ ही दोनों दाखिल हुए थे भगवान बुद्ध के स्कूल में, कॉलिज में दोनों ही बड़े होनार थे, दोनों ही बड़े तेज थे, क्योंकि पहले ही वो अपने आपको निज को खुजने के लिए, अपनी सेल्फ इस्टडी के लिए, कि हम क्या है क्या नहीं है, इस बात के लिए दोनों चर्चा करते रह जाते थे और दोनों ही इस बात के लिए जिग बहुत तेरी से धम्म को सीखे। निगन्ट वाले बहुत ज़्यादा इस बास से प्रशान थे कि बुद्ध की, तथागत की, सम्मेशं की, भंगी बुद्ध की, भंगवान की, भागवान की, चर्चा बहुत ज़्यादा है। और इन पे आक्षेप लगाने के लिए, अपराद लगाने के लिए, दोस लगाने के लिए कुछ बिलता भी नहीं है, ना तो काया का है ना कंचन का है, ना तो पैसे का रुपे का लगा सकते हैं और ना ही काया का दोस लगा सकते हैं, ऐसा करके उने पहले प्राई भी किया था, चिंचया के साथ में जो चिंचया एक महिला थी उसको बेजा था तो वो हर बार असफल हो जाते थे तो जब ज़्यादा असफल हो गए तो उन्होंने कहा कि इनकी जो राइट और लेफ्ट हैंड है उन्में से पहले एक को खतम किया जाए तो महा मोगल्यान को खतम करने के लिए उन्होंने जो पेसे वर लुटे रहे और हत्यारे थे उनको कुछ पैसा दे के और उनको प्यार किया कि आप महा मोगल्यान को मार दो और वो जो इसी गिरी है यानि कि जो इसीयों का परवत है वहाँ पर रहता है जिसको काल सिला बोलते हैं काल सिला का मतलब है काला पत्थर वहाँ राजगिरह के पास में आप वेनुवन के पास में जो ऊपर की तरफ जाएंगे तो आपको आज भी वहाँ काले पत्थर मिलेंगे उन काले पत्थरों में दरसल लोहा बहुत ज़ादा है और लोहा जंग खाकर काला हो जाता है पत्था तोड़ेंगे तो red निकलेगा लाल निकलेगा, red oxide बहुत होता है उसके अंदर और अगर आप उसको वैसा ही छोड़ देंगे तो जो iron oxide है वो iron oxide और oxygen से करिया करके iron oxide बनाता है और black color का हो जाता है तो ताले पत्थर लगते हैं तो वही जहां इसी लोग रहते थे इसी का मतलब है कि जहां लोग research करते थे सारे वज्ञानिक वहीं थे उनको इसी बोलते हैं तो उसको इसी गिरी माने जो होता है चोटी होता है प्रवत होता है तो वो इसी परवत पर वहां जाके रहते थे तो वहां उनकी कुटियाती जोप्रिती वहीं ध्यान साथा तपसा करते थे और वो इद्धी और रिद्धी बल के बहुत ज़्यादा मजबूत थे ये रिद्धी सिद्धी बल क्या होता है जो रिद्धिया होती है बेसीकली रिद्धी बोलते है ऐलोकिक बल ऐलोकिक बल का मतलब है कि सरीर के बहार का बल सरीर के बहार की वस्तों को पहचानने की बहुत बड़ी उपलब दी यानि कि आप बैठे हुए हैं और आप बैठे हुए हैं अगर कमरे में हैं या हॉस्पिटल में हैं या सनीमा हॉल में हैं या अपने दफ्तर में हैं या दुकान पर हैं या जहां काम कर रहे हैं या रिक्से में हैं, या ट्रेन में हैं, या बस में हैं, या हवाई जहाज में हैं, या पैदल हैं, किसी फंक्शन में हैं, किसी मौत हैं वहाँ हैं, तो आप उसके आसपास के वातरवर्ण को देखके, और उसके एक एक आदमी की गतिविदी को देखके, जो अलोकिक है, यानि intuition भी बोल सकते हैं या futuristic science भी बोल सकते हैं उसको वो बड़े master थे वो लोगों की चाल से ढाल से बाचीज से बैटने से उटने से atmosphere से सबसे यह पता कर लेते थे कि क्या चलने वाला है क्या होने नहीं तो जो मारने आये थे वो खाली हद गए ऐसा उन्होंने फिर दुबारा किया फिर उनको आभास हुआ उनका बल बड़ा तरगला था फिर वो बच गए ऐसे बचते बचते लगबग दो मेने हो गए और वो हर बार बच जाते थे जो चोल रुटे रहे हैं उनको मारने लि पता था कि अब उनकी मिट्व अटल है आने वाली है तो उन्होंने फिर रियास बंद कर दिया कि नहीं अब मिट्व को पूरा करना ही है और मन नहीं है तो उन्होंने फिर अपने आपको वहां से हटाना बंद कर दिया और वो जब वहां से अपने आपको हटाना बंद किया तो लुटरो ने और चोर ने उनको कुटिया में पगड़ा और अच्छी तरह से मारा उनके हाथ पैट तोड़े और उनको अच्छी तरह से मारा और मारा जान के उनको कुटिया में छोड़के चले गए क्योंकि अरत जो होता है उसके अंदर एक बल बहुत अच्छा होता है कि कितना भी पेन हो और कितना भी दर्ट हो चाहँ सरीर का एक एक खिसा तूट जाए तो उसको जब जब कर लेता है उसको सोख कर लेता है उसको सोख लेता है उसको पी जाता है उसको सरीर पे और मन पे नहीं आने देता यानि कि सरीर पे रहेगा मन पे नहीं आएगा तो उसका आभास नहीं होता तो उन्होंने जब देखा कि अब सरीर बहुत ज़्यादा च्छती रस्त हो गया है और ज़्यादा जिन्दा नहीं रहूँगा अब समय आ गया है तो उन्होंने कहा कि भगवान से भगवा से मिलके ही सरीर को छोड़ूँगा तो अपना सारा जो अरहत का बल था यानि कि जो उन्होंने विपसना साधना से की उस सारे बल को समयट कर उन्होंने और अपने सरीर को एकटा किया कर सकता एक विपसना वाला अरहत आदमी और सारे दुखों को मन तक नहीं आने दिया और वहां से घायल अवस्था में वो वहां ने उनकी दसा देखी, वहां उन्होंने भगवान से निवदिन किया, कि अब मुझे परिनिब्बत होना है, परिनिब्बत मतलब फूरी तरह से निब्बत का मतलब है, निब्रत होना है, वरत होना यानि अलग होना है, किस से अलग होना है, सरीर से अलग होना है, अब मु तो अनले ठीक है कहाँ जाकर चोड़ोगे तो उन्हें कहा के काल सिलाप यानि काले परवत पर जाकर मैं सरीर को छोड़ूँगा तो उन्हें का ठीक है महामुगल्यान आप जाते-जाते विक्तों को अपना जो देशनाएν वो देते वोई जाना एक कमाल की बात देखिए कि मरने वाले हैं महा मोगल्यान और भगवान को पता है कि वो मरने के लिए त्यार है, मरने जा रहे हैं फिर भी भगवान आदिस देते हैं कि अपना जो ग्यान है उसको दिक्वों को देखे जाना ऐसा ही भगवान ने किया था कि जाते जाते भी उन्हें पढ़ाया और आखिर में भी ग्यान दिया ये एक ग्यानी कि एक जानकार की सबसे बड़ी खाश्चत और खुबी होती है कि उसकी इक्ष्छा ये रह रहती है कि मैं मरते मरते भी लोगों का लाब करूँ मैं मर जाओं कोई दिक्तत नहीं है मरना सब को है मगर जतना मैं उजला फैला सकता हूँ जतना ग्यान फैला सकता हूँ उतना मैं अपनी जीते जी फैला के चाओं इसलिए जो अच्छे और ग्यानी लोग होते हैं वो हर सेकंड लोगों को जानकारियां देते रहते हैं, बाटते रहते हैं और अभी तो बहुत अच्छा साधन है आप एक वीडियो बनाईए और पूरी दुनिया में वो चली जाती है आपके अगर ग्यान ठीक है, सच्चा है, सम्मयाक है, सम्मा है तो कोई दिपती नहीं है, भगवान बुद्ध की वीडियो तो हजारों लोग बना रहे हैं, पूरी दुनिया में हजारों भासा में बना रहे हैं तो वही आदेश रोन दिया, रोनों ने अपना भिको संको अपना अंतिम जो ग्यान था वो दिया, वो ग्यान जो दिया, उसको भगवान बुद्ध ने जो बताया वो इस प्रकार का रहा है क्योंकि बाद में भिको ने उन से ये पूछा कि भगवन जब महा मोगल्यान इतने ग्यानी थे, इतने ज़्यादा अग्र थे, अग्र थे, यानि आगे थे ग्यान में, जिनका जो रिद्धी और सिद्धी बल है वो इतना उंचा था, जिनोंने अलोकिक सिद्धियां की सफल आँटी से मरता है, आँख खोल के मरता है, पूरी उमर करके जैसे पकाम टपकता है, ऐसे है, बीच में नहीं तोड़ा जाता, ये बीच में तूट गए, इनको बीच में मारा गया, और वो भी इस बीतर ऐसे इसका क्या करन रहा है, तब भगवान ने बताया उनको कि बहुत पुराने समय में, जो मुगल लैन को करम के पाप रहे हैं, यानि जो पिछले करम में, जो इन्होंने करम किये हैं, वो अच्छे नहीं किये हैं, तथा तो ये कहती है, भगवान ने तो ये बताया, कि इन्होंने अपने अंधे मावाप को जंगल में ले जाके, अपनी बीवी हुए कहा तो ऐसा है चूंकि बगवान बुद्धिये भी कहते हैं कि जितना आपको समझ में आए उतना आपको मानना है जितना समझ में ने आए वो अभी छोड़ देना है जब समझ में आए तम मानना है इसलिए आप उस बात को छोड़ें कि उनका पिछला क्या रहा क्या ने आपका है शार है, इस बात को देखें जो अधो गती हुई है. जो गती हुई है, उसके कारण पछले पिछले कहिना गहीं कुछ रहे हैं. चाहें बेसक वो इस जर्म में रहे हैं, चाहें पुछे में रहे हैं. क्योंकि अगर आप चूरी नहीं करेंगे, तो आपको कोई तो वही भगवान बुद्र ने बताया था कि किस तरह से कोई व्यक्ति जब अधंड निया को यानि जिसको दंड ना देना हो उसको भी दंड दे तो दस तरह के पाप उसको लगते हैं यो दंडेन ए दंडेसु यानि जो दंड के द्वारा ए दंडेसु यानि कि ए दंडेसु का मतलब है जो अपरादी नहीं है उसको अगर कोई दंड देता है ए पद उठेन दुस्षती ए पद उठेन का मतलब है निड़ोस पर जिस पे कोई पद नहीं है जो बुरा पद नहीं है यानि कि जिसका पद कभी गल्ती के लिए उठा नहीं जो निड़ोस है अगर निड़ोस पे दोस लगाता है यानि उसको दंडेत करता है और उस पर दोस ल यानि कि दस में से अन्य कोई दूसरा, दस मनन अयतरंग, अयतर माने होता है दूसरा, यानि दूसरा कोई, दस में से कोई भी एक या दो या तीन या दूसरा, दस में से कोई भी ठानंग माने स्थान, खिप मेव निगच्छती, खिप मेव का मतलब है खिप माने सीगरही, और एब माने ही यानि सीगर ही नीग गच्छती, नीग गच्छती का मतलब है प्राप्त होता है या बाहर जाता है, यानि कि अगर कोई वेक्ती किसी को दंड दे जो की अपरादी ना हो, निर्दोस पर दोस लगाए, तो उसको दस मैं से एक कम से कम यानि कोई भी बहुत जल्दी दोस यानि उसका फल मिलता है, अब वो दस क्या है वेदंग फारुसंग का मतलब है, फारुस माने होता है कठोर और वेद माने वेदना है यानि कि जब बहुत ज़्यादा कठोर वेदना सरीर में आती है इसका मतलब दर्द हो रहा है सरीर में कहीं दर्द आएगा माइगरेन होगा, सर में दर्द होगा हाथ पर दर्द करेंगे, कहीं सीने में दर्द आएगा कोई किड्री में, कहीं हार्ट में कोई भी तीम रिवेदना का अद्दा दा सकता है यह पहला है यानि दसमें से जो दस पताएं है उनमें यह पहला है क्या क्या हो सकता है ऐसे आदमी के साथ में जो किसी निर्देश को डंड देता है या उसको दोस देता है तो या तो उसका पेन होगा कहीं ना कहीं बहुत जादा नमबर वन दूसरा है जानिंग, जानिंग का मतलब है हानी यानि कि उसकी कोई नकोई नुकसान होगा, हानी होगा उसका घर गिरेगा, उसका पैसा मरेगा, उसका गराग भग जाएंगे उसकी फैक्टरी लुट जाएगी, उसकी फैक्टरी में लोग काम करने नहीं आएगे उसके घर में चोर गुच जाएगे, उसके नौकर उसके खाने में थूकेंगे उसके नौकर उसका खाना गंदे हाथों से बनाएगे, उसका ड्राइवर तेल चुराएगा या उसके बच्चे पढ़ेंगे नहीं या वो शरावी हो जाएंगे या घर में बीमारी आ लिए मतलब कोई भी हानी उसकी किसी भी तरह की सारीर का एक मानसिक कैसी भी हो सकती है यह दूसरे नंबर का है सरिसस्ट से चै भेदनंग सरीर को चय भेदनंग यानि कि सरीर और सरीर का या भेद हो जाएगा क्या हो जाएगा सरीर का भेदन हो जाएगा क्या भेद होता है तूटना फूटना यानि कि अंग भंग हो जाएगा सरीर का कोई हिसा तूट फूट जाएगा उसका कहीं कोई एक्सिज़न्ट हो जाएगा कोई चीज गिर जाएगी कहीं अटक जाएगा कहीं लुड़क जाएगा कहीं पैर कहीं अटकेगा वहां गिर जाएगा कुछ भी एक्सिज़न्ट उसका हो सकता है या कहीं जल जाएगा य वापी माने होता है या भी और आबाद माने होता है रोग या व्याधी यानि कोई गहरा भी रोग उसको हो सकता है सरदर तो पहला पता है था अब वो कहते हैं चौनिकल डिसीज बोलते है जो लगाता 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 होती रहती है और एक साथ गहरी पता चलता है जैसे कैंसर है या जैसे hepatitis B है ये ऐसी chronical decision या TB है जो लगातार लगातार होती रहती है फिर एक साथ असर दिखाती है आदमी को मार देती है तो कोई गहराभी गंभीर रोग हो सकता है ये चार नमर पे है और पांच नमर पे है चित्तंखे पंचन पापुने यानि के पापुड़े का मतलब है प्राप्त हो सकता है चित्तंखेप का मतलब है चित्त की विछप्ती खेत का मतलब है विछप्त होना यानि के पागलपन हो सकता है चित्त का विछप्त हो सकता है चित्तंखेपन हो सकता है चित्तंखेपन हो सकती है चे दारुणंग परिक्खयक चे यातिनंग भोगानंग चे पभंगुरंग राज तो वा उपसंगं राज तो वा उपसंगं का मतलब है जो उपसर्ग बोलते हैं उपसर्ग का मतलब है बाधा यानि कि डेंजर यानि कि उसको जो राज है राज से कोई उसे बाधा मिल सकती है डेंजर मिल सकता है राज का मतलब है कि सरकारिक तरफ से उसे पनिस्मेंट मिल सकती है राजा की तरफ से पनिस्मेंट मिल सकती है कोट करशेरी हो सकती है जेल जा सकता है और किसी भी IPC धारा में उसको सजा मिल सकती है ठोकिक उसने पाप किया है किसी को मारा है उसके according IPC को धार लगेगी तो उसको राज दंड बोलते हैं यानि कि कोई बाधा पढसकती है राजा की तरब से और देश की तरब से अगर लोक तंद है तो जो सिश्टम है सरकार का उसकी तरब से उसको कोई न कोई धंड मिल सकता है ये छटे नमबर पे है, सात्वे नमबर पे है इसका, अभखानंग चे दारुणंग, अभखानंग चे दारुणंग का मतलब है, दारुण माने होता है कठोर, और अभखानंग का मतलब होता है, अभी आख्यानंग चे का मतलब है, ख्याती में कमी, अख्यान में कमी, ख्यान मे हो सकती है किसी को मारा जैसे दुनिया में किसी देश में लोग मरते हैं तो बागी देश उसके निंदा करते हैं या कोई एक धरम का एक समुदाय का व्यक्ति किसी को मारता है तो दुनिया में कहते है कैसा धरम का आदमी है तेरा धरम ऐसा सिखाता है कि तू आदमी की हत्या करे उनकी वज़े से उसको मार रहा है, तो उसकी निंदा होती है, अरे कैसी परमपरा लाया तू, इस परमपरा में आदमी आदमी को मार रहा है, ये तिरी परमपरा नहीं है, तो जहर है, तो जहरिला आदमी है, तिरी निंदा करते हैं, तो निंदा करते हैं, यानि कि गरत काम की काम नहीं करता है तो तू कहता है कैसा जन सेवक है तू कैसा देश दरूई है तू अपने देश को ही गदारी कर रहा है देश के लोगों को ही रिश्वत ले रहा है देश के लोगों को ही तू लूट रहा है अपने देश को ही लूट रहा है अगर देश के लोगों को लूट र कोई पुलिस का अफसर है वो अपराद नहीं लिख रहा है तो उसके निंदा करते हैं कैसा पुलिस का है तुझे तो लोगों को बचाना चाहिए कानून को बचाना चाहिए लोगों की सेवा करने चाहिए लोगों की जान बचाने चाहिए अरे तु तो खुद ही जान ले रहा ह खुदी देश को लूट रहा है, खुदी अपराद को बढ़ा रहा है, खुदी अपरादियों को बचा, तेरे बच्चे भी ऐसे ही होंगे, ये निंदा का तरीका है, निंदा में बहुत सारी जो लोग हैं, वो इतनी बद्वाएं देते हैं, कि उनका असर होता है, और वो गर् से समाप्थ हो जाता है, खै हो जाता है, यानि कि बीमार हुआ तो मर गया, बिजनिस खतम हुआ तो लुट गया, परवार खतम हो गया, उसका कहीं कई मर गया, कहीं कोई फस गया, कहीं किसी ने कुछ कह दिया, कहीं कुछ कह दिया, तो पूरी तरह से वो अंदर से खतम हो जा परिखंग यातिनंग यानि पूरी तरह से क्या समापत होता है यातिनंग रिस्तेदार यानि नाती रिस्तदार पूरी तरह से खतम हो जाते हैं छोड़के चले जाते हैं कहते हैं यह आदमी ठीक नहीं है यह बढ़िया नहीं है हमें इसके यहां नहीं जाना तो वो किसी भी सा तो आपका परिख्यंग हो रहा है, यानि कि आपका पूरी तरह से छे हो रहा है, जो यातरंग है, यातरंग का मतलब है यात माने जानकार, यातरंग माने जानकार को, यातक माने होता है, जिनको हम जानते हैं, मतलब जैसे हम कहते हैं, रिस्ते नाती, तो इसको बोलते हैं, रि आपका कितना छे हो चुका है कितना नुक्सान हो चुका है कितना नहीं जिन घरों में रिजदार आते जाते रहते हैं वो घर कुई तरह से सुरक्षित पर बढ़िया होते हैं जिन घरों में रिजदारों का आना जाना नातियों का आना जाना बंद हो जाता है उनका कुई तरह से खे और छे हो जाता है यह आठवे नंबर का है नोगे नंबर पे है भोगा नंग चे पभंगुरंग भोगा नंग चे पभंगुरंग का मतलब है भोगों का पूरा नास हो जाता है भोगा चंग यानि कि भोगा नंग भोगा नंग और जितना भी आप भोग रहे हैं जितना ये उसका पूरी तरह से भंग हो जाता है, पै भंगुरंग, पै भंगुरंग हो जाता है, क्योंकि आप क्या भोग रहे हैं, आप सुख भोग रहे हैं, आप अच्छा काम कर रहे हैं, आप लोगों का सेवा करते हैं, पैसा मिलता है, आपके सुख है, आपको शांती है, कोई ल लोग रहे हैं वो पूरी तरह से भंग हो जाएगा, खतम हो जाएगा, इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि कोई घर अगर शांती से चल रहा है और आचानक उस घर में कोई जगड़ा हो जाए तो भंगो रहा हो जाता है वो, यानि कि पूरी तरह से भंग हो जाता है, अब वाक या उसकी चर्चा भी कर दीजिए तो सारे लोग डिश्टर हो जाते हैं पुरा देश डिश्टर हो जाता है जो निकम में राजा होते हैं जो निकम में सासक होते हैं जिनको देश से प्यार नहीं होता जो देश दोही होते हैं वो क्या करते हैं अपने आपको बचाने के लिए क दुनिया में जितने भी सासक हैं, जितने भी राजा हैं, जो निकम में हैं, जिनको काम करना नहीं आता, वो जब हारते हैं या जब पर्षान होते हैं तो यह वजटी किसी देस पर हमला कर देते हैं, लोगों को यह देखाने लिए हैं, देखो, अमर्जनसी आ गई, आ फता इसलिए जो बिजनिसमेन लोग होते हैं, जो दुकानदा लोग होते हैं, जो व्यापारी होते हैं, वो ये कहते हैं कि बजार में शांती होगी, तब ही व्यापार चलेगा, अगर शांती होगी तो सबसे पहले व्यापार ही बंद होगा, इसलिए बजार में जगडा नहीं होना चाहिए यह है नो नंबर का जो दस्वा है वो इस पिकार है अत्वास अगारानी अग्गी डहती पाव को कायस भेडा दुप पयो निर्यंग सोप जती अत्वास अगारानी का मतलब है अत्वाने होता है तब और वस्वाने होता है जहां रहने के लिए यानि रहने के लिए वा अगार आने का मतलब है अगार, अगार से मतलब है घर, यानि कि रहने के लिए घर, अग्जी डहती पाव को, अग्जी माने आग और डहती माने जलाती है, पाव को माने भी आग होती है, मगर यहाँ पाव को का मतलब कुछ और है, पाव को का मतलब यहाँ पर है, बुद्ध के कायस बेदा दूपयो का मतलब है जो काया है उसको बेदता है कौन दूपयो यानि जिसको दुस्थो पयीया है यानि कि जो दुस्थ समझदार है यानि समझदार तो है मंगर दुरबुद्य है काम खराप mål missed समझदार तो है मगर चागु प्रेट में मार रहा है, समझदार तो है मगर गोली से आदमियों को मार रहा है, यानि समझदार तो है मगर दुरबुद्धी है, उसको दू पईयों बोलते हैं, पईयावान हैं मगर दू पईयावान हैं, निरेंग सो पज्यती, सो माने वहे और पज्यती माने पैदा करता है निरय यानि कि निरय में उत्पन होता है पैदा करता है इसका सीधा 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 सा मतलब हो गया सरीर को आग जलाती है जिसमें वो रहता है उसके गुद्ध बचनों जलाती है उसकी जो दुपईया है यानि दुबुद्ध है वो सरीर को भेटती है और वो निरे में उत्पन होता है दस्वा जो नियम उन्होंने बताया वो इस पिकार है जो व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति को निर्दोष को मारता है उसके जो प्रवचन होते हैं जो उसने भगवान की अच्छी बात सुनी है या जो सही बात सुनी है जिनको प्रावक बोलते है उसका सरीर ये जहां वो रह रहा है वो जलना सुरू हुझाता है यैसी हम पाप करके आते हैं तो हमारे अंदर आग लगनी सुरू हो जाती है पाप करम हमको जलाता है शांती नहीं मिलती अच्छा काम कर गएंगे भूके को खाना खिलाके आएंगे तो हमारे कुर्षांथी रहेगी, ठंदग रहेगी अंदर, मगर हम किसी भुके का खाना छीनके आएगे, तो हमें अनुताब रहताँ है, उस अनुताब का अगर हिूमन है, मन उस्से है, और मूड नहीं है, तो उसे अनुताब होगा ही होगा, चाए भले ही उसको realize होना हो उसको अनुबव होना हो बगर वो सरीर के अंदर चलेगा तो उसके सरीर को ही जलाती है वो अगनी यहाँ जो मतलब है घर जलाने से मतलब है कि सरीर को घर कहा गया है कि दस्वा यह है कि उसके जो सरीर है उसका जो घर है जिसमें वो रहता है यानि जैसे जो दुश्परिया होता है उसके सरीर को तोड़ता है यानि कि अगर जो प्रबुद्ध हो गया एक दुबुद्ध हो गया यानि जो दुबुद्धी वाला वेक्ति है वो जैसे अपने सरीर को तोड़ता है फोड़ता है खतम करता है इसी परकार उसको जब बाद में उस दुख साथ लेके जाएगा दुख की फाइल लेके जाएगा और जब पैदा होगा तो दुख के साथ वेदना के साथ पैदा होगा और उसको दुख देगा भी ऐसा भगवान बुथ ने दस बातें इन चार गातों में बताई जो बहुत इंपोरेंट है जब भी कोई पाफ आपके पास आता है तो दस बातें आज रखें इन दस मैंसे कम से कम एक होगी दस की दस भी हो सकती है दो भी हो सकती है तीन भी हो सकती है समय के अनुसा होगी जरूर जुनिया में ऐसा कोई नियम नहीं है कि आप पाफ करके आओ और उसका आपको रिजन्ट ना आए आप पुन्य करके आओ और उसका रिजन्ट ना आए अगर आप अच्छा काम करेंगे तो देश के लोग आपको प्यार करेंगे अगर आप खराब काम करोगे तो देश के लोग आपको चूता मारेंगे ये बात बलकूल सर्टिफाइड और पक्की है ये आप घर में भी अजमागे देख सकते हैं कि घर में अच्छा काम करेंगे तो घर वाली प्यार करेंगे धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी ज़रूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद चंगं सरेनं गच्छामी चंगं सरेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी दूतियं पी दम्मंक सर्णां गच्छादी दूतियं पी सर्णां सर्णां गच्छादी ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छाम। पी संगं सर्मं गच्छाम। ततियं पी संगं सर्मं गच्छाम। साथु, साथु, साथु कामेस मिच्च चरविर्मनी, सिख्खापदं स्माधियामी कामेस मिच्च चरविर्मनी, सिख्खापदं स्माधियामी कामेस मिच्च चरविर्मनी, सिख्खापदं स्माधियामी कामें पुदं स्यर्मन अधियामम् स्यर्मनी…